नमस्कार दोस्तो आप सभी का गिता फुकिंग वल्ड में स्वागत हैं आज हम बनाने वाले एक अनुखे नए अंदाज में पकोड़े वो भी कौन के देख रहें दोस्तो अंदर से कितने हलके जे सौपड़े भार से बहुत ही करारे एक बार मेरे तरीके से आप घर पे बना के दोस्तो सही क्यों मुह में पानी आएगा ही हपते में दो या तीन बार आप घर पे बनाओगे इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तो आखरी तक वीडियो देखना है वीडियो पसनाने के बाद हमें कम्मेंट बॉक्स में जरूर बताना तो चलो भी ज्यादा बाते करते ने वीडियो बनाना स्टार्ट करते कौन के नए तरीके से पकोड़े यहां पर और ने 1аешь a preserve कौन लिया हुआ है मककेई के दाने कहते दोफे इसी तर से मलेना है यह स्वीट कौन बोला जाता है दोस्तो है अब यह Är अव्याव एक mixer जुर ले लेना है दूसों यहां पर में कॉन wow कर लेना है इसी तरह से वो इसी केसाद आठ आधा कब तो किु going up using a any day यहाँ परना नहीं है को आप देख सकते हैं आपए मैं निकाल लेना hebben यहां wszyscy the पानी का यूज मैंने किया doesn't already above जेसे обсी riders बैटर मिल गया, इधम अच्छी तर से मोटा मोटा, देखो नची अब इसको हमें एक बाउल में निकाल लेना है इससे कैया था पोहा इसमें डाला थो सॉप्ट हो जाता इसके साथी, आप देख सकते हैं इसी तरह से, अब इहां पर एक बॉल में निकाल लिया है अब यहां पर हमने एक बड़ा प्याज बारी कटा हुआ डालना है दोस्तों एक दम बारी कट करना है इसी के साथ हमें डालेगे एक हरी मिर्च बारी कटी हुई तीखापन आपको ज्यादा चे तो आप इसमें और मिर्ची आड़ कर सकते हो तो य इसी के साथ हमें डालना है आधा चमप गरम मसाला यहाँ पर डालेगे एक चमप जितना धना वह जीरा पाउडर डाल देते हैं इसी के साथ हमें डालेगे आधी चमप जीरा जिरा के साथ जाएगा चट पटा स्वाद आने के लिए यहाँ पे निम्मू डालने वाले निम्मू का रस आधी चमट डाल देना है अब यहाँ पे स्वाद उसर नमक डाल देना है धेर सारा धनिया भी डाल देते है बारी कटा हुआ और यहां पर और खरारे पनाने के लिए यहां पर सिक्रेट मेरा तरीका है दोसमें यहां पर में चावल काटा यूज करने वाली हूँ यदि आपके पास चावल काटा नहीं होगा तो कोई बात नहीं घर के जो चावल होते उसको मिक्सर में निकाल लेने का और पाउडर की जैसे पीस लेने का अब यहाँ पर मैंने दो बड़े चमट डाल देती हूँ यह वाला चमट यूज किया हुआ है मैंने और इसी के साथ हमें टेस आने के लिए यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लेना है दो इसको भी हातों से अच्छी तसे मैच करके डालना है अब यहां पर सारी सामगरी हमने डाल दी है अब यहां पर हाथों से अच्छी तसे मिस कर लेना है यहां पर पानी का यूज हमें थोड़ा भी करना नहीं तो आपने इस बात का ध्यान देना है देखो एदम परफेक्ट हमें जैसे चाहिए वेसे बैटर बन जाता है रेडी इसलिए बताती हूँ आप पानी डाल दोगे आपको लगा फी बराबर हो गया फी जैसे चाहिए वेसे रिजर्ट आएगा ने हमारे पकोडे में इदम परफेक्ट में लेके बता देती हूँ देखो इसी तरह से में चाहिए तो अभी हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं मन पसंद लगता है वह सेप आप दे सकते हो यहां पर में थोड़ा मुठ्या जैसे शेप देने वादी हूँ इसी तरह से देख रहो एकदम मुठ्या कैसे होते हमारा वैसे थोड़ा चोटा करना है में बहुत बढ़ा हो गया यह चोटा जितना करोगे न दोस्तों उतना क्र इस पी लगता है क्यों जैसे मुंग भजी के से उत्य हमारी वैसे ही है तो किन अभी सारे इसे ही बनाए जाए अब यहां पर सारे मुठ्या हमने बना लिए देखो इसी तरह से मैं आपको लेके बता देती हूँ दोस्तों पॉफेक्ट बन गई यह है ना तो अब इसको फ्र अब आपको मालूमें कौन कितना ही होता है खाने में और टेस्टी भी इतना ही लगता है एक नए और नए अंदाज से हम आपको बता रहे हैं तो इहां पर सारे एक-क मुठी हम डाल देते ओल में वह इसको तुरंट टच करना है अब आप देख रों हम टच करने वाले इसको परफेक्ट इसको जब तक फ्राइ करना तब तक यह कुरकुरा पनना बन जाए देख रों इसी तरह से एक दम बबल भी हल्की कम हो जानी चाहिए इससे बीच-बीच में इसको चलाते भी रहना है इस सारी जगह से अच्छी तरह से कुरकुरे हो जाएगे फ्राइगे अब अब आप देख सकते हो यहां पर हल्के हल्के ऊपर आ गए उपर आ गये यानी समझ में आते हमारे जो पकोडे हलके हो गया अंदर से बहार से करा रहे है इदम गोल्डन फ्राइ हमारे हो गये दोस्तों एकदम देख रों मैं आपको लेके बता देती हूँ देख रों कलर कित पिक्की वाली मिर्ची लिए कागडा देख रहो जटे कॉली पहले ही बन करके मिरची ऊब ले से और सकने को घिले ही। अनोका खाने को तो बस दिल खुश हो जाता है ओईल थोड़ा भी नहीं वो तोड़के भी बता देते दोस्तों वाव देख रहो हलके जो सॉप्ट है वो भार से करा रहे है जो गुल्डन गुल्डन दिख रहा है वो करा रहे है हमारे तो आजका वीडियो को कैसे लगता था हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना है अभी तक नए होगे सस्क्राइब करो लाइक करो इस वीडियो को जादे जाद शेर करो और इसे ही प्यारो सपट करो धन्यवाद दोस्तों